हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Devbhoomi Education Uttarakhand में। उत्तराखंड एग्जाम से जुड़ी खबरों के साथ आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। पहली न्यूज़ है, पीसीएस की मुख्य परीक्षा में दो नए पेपर का पैटर्न नहीं हुआ जारी, दुविधा में अभ्यर्थी। तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा जो पी अपर पीसीएस का जो मुख्य परीक्षा का सिलेबस, परीक्षा सिलेबस और परीक्षा मुख्य परीक्षा में जो बदलाव किए गए, इसके लिए यहाँ पे पैटर्न अभी जारी नहीं किया गया है। ऑफिशियल ये जारी ऑफिशियली ये जारी नहीं हुआ है। आयोग ने कहा जल्द जारी किया जाएगा अंकों के पैटर्न की जानकारी। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की पीसीएस मुख्य परीक्षा से पहले अब पहले अब की किए गए परिवर्तन को लेकर अभ्यर्थी परेशान है। परीक्षा में उत्तराखंड पर आधारित दो प्रश्न पत्र जोड़ दिए गए हैं, लेकिन पैटर्न कभी स्पष्ट नहीं है। अभ्यर्थियों की मांग है कि मुख्य परीक्षा को नवंबर के बजाय अगले साल जनवरी में कराया जाए। अभ्यर्थी सोशल मीडिया पर अभियान चला रहे हैं। उनका कहना है कि इस साल पीसीएस मुख्य परीक्षा का पैटर्न बदला है, इसमें विश्व इतिहास जुड़ा है और उत्तराखंड के दो नए पेपर जुड़े हैं, लेकिन पैटर्न क्या है इस संबंध में आयोग ने अब तक स्पष्टीकरण जारी नहीं किया गया क्या है। पाठ्यक्रम यूपी जैसा बनाकर उत्तराखंड के छात्रों को सिर्फ दो महीने के लिए दो महीने दिए जा रहे हैं। अब उत्तराखंड के दो पेपर हैं, लेकिन इनमें प्रश्नों का ट्रेंड क्या होगा, कितने सवाल कितने नंबर के आएंगे, स्थिति स्पष्ट नहीं है। इसके लिए इसके अलावा अक्टूबर में उत्तराखंड सचिवालय समीक्षा अधिकारी 2023 की मुख्य परीक्षा होने जा रही है। 16 से 19 नवंबर को पीसीएस मुख्य परीक्षा है। दोनों के बीच समय कम होने से अभ्यर्थी परेशान है। उनकी मांग है पीसीएस मुख्य परीक्षा को आगे बढ़ाया जाए। ये मुख्य परीक्षा का पैटर्न है। मुख्य परीक्षा 1500 अंकों के, जिसमें जनरल हिंदी का 150 मार्क्स का प्रश्न पत्र होगा, निबंध 150 मार्क्स का, जनरल स्टडी वन दो सौ, general study two three four five six तो दो सौ मार्क्स के ये होंगे। जनरल स्टडी फाइव और सिक्स उत्तराखंड राज्य से संबंधित है और अभ्यर्थियों को इसके पैटर्न को असमन पैटर्न को असमंजस में है। परीक्षा में डेढ़ सौ अंकों का इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट भी होता है। तैयारी करना होगा आसान। परीक्षा विशेषज्ञ प्रयाग आईएएस एकेडमी के निदेशक आर ए खान का कहना है कि अभ्यर्थियों को ये साफ नहीं हो पा रहा कि कुल कितने सवाल आएंगे, जितनी शब्द सीमा होगी, कितनी शब्द सीमा होगी या कितना यह पता होगा तो तैयारी करना थोड़ा आसान हो जाएगा। मामले में आयोग के सचिव गिरधारी सिंह रावत का कहना है कि उत्तराखंड से जुड़े दो पेपर दो दो सौ मार्क्स के होंगे। इनका पैटर्न भी जल्द जारी किया जाएगा। सिलेबस पहले से जारी है, जिसके हिसाब से अभ्यर्थी अपनी तैयारी अंतिम को अंतिम रूप दे सकते हैं। पीसीएस मुख्य परीक्षा में दो नए पेपर का पैटर्न जारी न होने से समस्या, आयोग ने कहा जल्द जारी किए जाएंगे अंकों के <clears throat> पैटर्न की जानकारी। तो यहाँ पर जल्द ही उत्तराखंड लोक सेवा आयोग पीसीएस मुख्य परीक्षा की मेंस का जो परीक्षा पैटर्न है इसको जारी करेगा।
नेक्स्ट जो न्यूज़ है, प्रधानाचार्य भर्ती मानक बदलने की तैयारी। प्रधानाचार्य की सीधी भर्ती के विरोध के मद्देनजर सरकार भर्ती के कुछ मानकों को बदलने की तैयारी की जा रही है। शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत की अध्यक्षता में हुई बैठक में कुछ अहम बदलाव पर सहमति बनी है। शिक्षा मंत्री ने शिक्षा सचिव रविनाथ रमन, डीजी शिक्षा बंशीधर तिवारी की बैठक में बनी सहमति के अनुसार प्रस्ताव करने के निर्देश दिए हैं। सूत्रों के अनुसार प्रधानाचार्य भर्ती की वर्तमान में आयु सीमा पचास से बढ़ाकर पचपन साल किया जा सकता है। प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक प्रवक्ता के साथ ही एलटी को भी इसमें शामिल करने का मौका देने पर विचार किया जा रहा है। इसके तहत प्रवक्ता के प्रधानाचार्य बनने के लिए दस वर्ष की सेवा के की तर्ज पर एलटी के लिए पंद्रह साल का मानक बन सकता है। बैठक में एसीएस आनंद वर्धन और वित्त सचिव दिलीप जावलकर, उच्च शिक्षा सचिव रविनाथ रमन, डीजी बंशीधर तिवारी और अपर सचिव वित्त गंगा प्रसाद आदि मौजूद रहे। शिक्षक भर्ती के खिलाफ हैं आंदोलित। प्रधानाचार्य की सीधी भर्ती का फैसला 2021 में हुआ था, जिसकी नियमावली सितंबर 2022 में जारी कर दी गई। लोक सेवा आयोग ने यह भर्ती करा रहा है। उनतीस सितंबर को परीक्षा होनी है। राज्य शिक्षक संघ भर्ती को निरस्त करने की मांग को लेकर आंदोलित है। प्रधानाचार्य की विभागीय सीधी भर्ती हो सकती है स्थगित। पचपन साल तक के शिक्षकों को शामिल करने की तैयारी। चौवन सौ ग्रेड पे वाले सहायक अध्यापक एलटी भी हो सकते हैं शामिल। शिक्षा विभाग में प्रधानाचार्य के छः सौ बयानवे पदों पर उनतीस सितंबर को होने वाली भर्ती स्थगित हो सकती है। भर्ती में पचपन साल तक के शिक्षकों को शामिल करने की तैयारी है। वहीं चौवन सौ ग्रेड पे वाले एलटी शिक्षकों को भी इसमें शामिल किया जा सकता है। शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत ने की अध्यक्षता में विभिन्न विभागों के सचिवों और संगठन के बीच बैठक में मंत्री ने शिक्षक और राज्य के हित में भर्ती को लेकर कोई रास्ता निकालने के निर्देश दिए हैं। शिक्षा मंत्री के कैंप कार्यालय में हुई बैठक में प्रधानाध्यापकों के शत प्रतिशत खाली पदों को पदोन्नति से भरने का निर्णय लिया गया। तो ये थी न्यूज़ प्रधानाचार्य सीधी भर्ती के विरोध में यहाँ पे नियमावली बदलने के लिए बात हो रही है। और नेक्स्ट जो अपडेट है, शिक्षकों की हुंकार मांग हमारी पूरी करो सरकार, प्रधानाचार्य के पदों पर सीधी भर्ती का विरोध हो रहा है और सीईओ कार्यालय में धरना प्रदर्शन यहाँ पे दिया गया है। और देख सकते हैं आप, राजकीय शिक्षक संघ के आह्वान पर प्रधानाचार्य की सीधी भर्ती निरस्त करने और सभी स्तरों की पदोन्नति मांग को लेकर शुक्रवार को सभी जनपदों में प्रवक्ता संवर्ग के शिक्षकों ने मुख्य शिक्षा अधिकारी कार्यालय में धरना दिया है। नेक्स्ट अपडेट है, अतिथि शिक्षकों के लिए व्यापक हित में लिया गया फैसला। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि माध्यमिक शिक्षा में कार्यरत अतिथि शिक्षकों शिक्षिकाओं के लिए मातृत्व अवकाश की सुविधा महिला कल्याण के व्यापक हित में लिया गया है। इसका शासनादेश भी जारी कर दिया गया है और धन सिंह रावत ने अतिथि शिक्षिकाओं के हित में लिया गया निर्णय बताया। बता दें कि अतिथि शिक्षकों को प्रसूति मातृत्व अवकाश की सुविधा देने के सचिव शिक्षा रविनाथ रमन की ओर से आदेश जारी किया गया। अतिथि शिक्षिकाओं को एक सौ अस्सी दिन का प्रसूति अवकाश अनुमति किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की update. Thanks for watching video. जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। नमस्कार।